हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study one YouTube channel पे। देखिए दोस्तों, Delhi police constable exam 2023 continuous आपके एग्जाम चल रहे हैं। इस वीडियो में 3 December second shift exam analysis के बारे में बात करेंगे। तो 3 December 2nd shift exam खत्म हो चुका है। 3 December 2nd shift में जितने भी gk, जीएस और करंट अफेयर से रिलेटेड एग्जाम क्वेश्चन बने हैं, उन सभी प्रश्नों का बिल्कुल 100% सही व सटीक उत्तर के साथ सबसे पहले व सबसे सटीक एग्जाम एनालिसिस आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगा। तो आज जिन भी दोस्तों का 2nd Shift में एग्जाम था, सभी साथी पूरे वीडियो को ध्यान से एंड तक वॉच जरूर कीजिएगा। 2nd Shift में पूछे गए सभी क्वेश्चनों के राइट आंसर आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को अपने शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि अनुच्छेद 50 का संबंध इनमें से किससे है। तो अनुच्छेद जो 50 है वो राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए कदम उठाना इससे रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, ये इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में राज्य को न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए निर्देशित किया गया है। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, इसके बारे में अनुच्छेद 50 में बताया गया है। ठीक है, ठीक है, अनुच्छेद 50 के तहत राज्य को सार्वजनिक सेवाओं में न्यायिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करनी है। यह अनुच्छेद राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों डीपीएसपी का हिस्सा है। ठीक है, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि सातवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी। सातवीं पंचवर्षीय योजना का जो टाइम पीरियड था वो उन्नीस सौ पिचासी से 1990 के मध्य में रहा था। तो उन्नीस सौ पिचासी से 1990 इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। भारत में सातवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ पिचासी से 1990 तक लागू की गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य समाज के सीमांत वर्गों की जरूरतों को पूरा करने हेतु संतुलित और सतत आर्थिक विकास हासिल करना था। इस योजना में गरीबी उन्मूलन, रोजगार सर्जन और सभी नागरिकों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार पर जोर दिया गया था। ठीक है, तो मैंने आपको इस योजना के बारे में डिटेल से बता दिया है। बाकी आपसे क्वेश्चन में पूछा था इसका टाइम पीरियड, तो इसका टाइम पीरियड उन्नीस सौ पिचासी से 1990 के मध्य में रहा था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि 2011 की जनगणना के अनुसार महिलाओं की सबसे कम साक्षरता कहाँ थी। तो 2011 की जनगणना के अनुसार महिलाओं की सबसे कम जो साक्षरता थी वो बिहार में थी। तो बिहार इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में महिला साक्षरता दर सबसे कम थी। बिहार में जो महिला साक्षरता दर है वो इक्यावन दशमलव पाँच जीरो परसेंटेज थी। बिहार में कुल साक्षरता दर इकसठ पॉइंट एट जीरो परसेंट थी, जिसमें पुरुष साक्षरता दर इकहत्तर पॉइंट दो जीरो परसेंटेज रही थी। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, चंगेज खान किस वंश से थे? चंगेज खान के बारे में अपने बात करते हैं तो ये मंगोल जनजाति से बिलोंग करते थे। चंगेज खान मंगोल जनजाति से थे। मंगोलियाई पठार की खानाबदोश जनजातियों को एकजुट करने के बाद उन्होंने मध्य एशिया और चीन के बड़े हिस्से पर विजय प्राप्त की थी। चंगेज खान ने 1206 में मंगोल साम्राज्य की स्थापना की थी। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आने वाले Delhi Police कांस्टेबल शिफ्ट के दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि Delhi Police कांस्टेबल exam से जुड़ी पल पल की सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि झिझिया नृत्य किस भारतीय राज्य से संबंधित है? बात करते हैं झिझिया नृत्य, सॉरी नृत्य के बारे में, तो जो झिझिया नृत्य है ये भारत के बिहार राज्य से संबंधित है। झिझिया नृत्य बिहार का एक लोक नृत्य है। यह नृत्य मिथिला और भोजपुरी क्षेत्र का एक सांस्कृतिक लोक नृत्य है। इसे झिझिरी भी कहा जाता है। ठीक है, अगर आपसे झिझिया ना मिले ऑप्शन में तो आपको झिझिरी भी मिल सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, महाभारत का संक्षिप्त रूप किसने लिखा है? ठीक है, इस प्रकार से क्वेश्चन था। चलिए इसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। तो महाभारत को महर्षि वेदव्यास ने लिखा था। ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि महाभारत को किसके द्वारा लिखा गया था। तो महाभारत को महर्षि वेदव्यास ने लिखा था। इसे पांचवें वेद शास्त्र के रूप में भी जाना जाता है। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाए Delhi Police में कि पांचवें वेद शास्त्र के रूप में किसे जाना जाता है, तो वो महाभारत को जाना जाता है। यह हिंदू संस्कृति का एक महत्वपूर्ण धरोहर है। इसके अलावा महाभारत में मूलतः कौरवों और पांडवों का संघर्ष वर्णित है। ठीक है, इसमें वेदों, वेदांगों और उपनिषदों के गुहातम रहस्यों का भी वर्णन किया गया है। ठीक है, तो मैंने आपको इसके बारे में डिटेल से बता दिया है, आप बताइएगा आपको इनमें से ऑप्शन में क्या दिया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, पद्मा सुब्रमण्यम किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? देखिए जो पद्मा सुब्रमण्यम है ये भरतनाट्यम से संबंधित है, तो भरतनाट्यम इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। पद्मा सुब्रमण्यम एक भारतीय शास्त्रीय भरतनाट्यम नृत्यांगना है। वह एक शोध विद्वान, कोरियोग्राफर, शिक्षक, इंडोलॉजिस्ट और लेखक भी हैं। ठीक है, तो ये बात भी आपको पद्मा सुब्रमण्यम के बारे में ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है, अरुंधति रॉय द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो अरुंधति रॉय के द्वारा एक था डॉक्टर एक था संत बुक लिखी गई है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था एक था डॉक्टर एक था संत। ये जो पुस्तक है वो अरुंधति रॉय के द्वारा लिखी गई है। अरुंधति रॉय ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बौद्धिक संबंधों पर एक किताब लिखी है। इसका नाम है एक था डॉक्टर एक था संत। इसे राजकमल प्रकाशन ने छापा है। इस किताब में बाबा साहेब और गांधी जी के संवाद लिखे गए हैं और इसके लेखिका कौन है? अरुंधति रॉय हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि प्रथम एशियाई खेल कब शुरू हुए थे? ठीक है दोस्तों, अभी तक ये क्वेश्चन Delhi Police में चार से पाँच बार रिपीट हो चुका है। प्रथम एशियाई जो खेल हुए थे वो चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुए थे। ठीक है दोस्तों, प्रथम एशियाई खेल चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में शुरू हुए थे। इसे एशियाड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और ये सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली भारत में आयोजित किए गए थे। तो देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने 3 December second shift exam analysis कर लिया है। Second shift में आपके जितने भी gk जीएस के क्वेश्चन बने थे, काफ़ी कम क्वेश्चन ही हमें मिल पाए हैं। अगर आपको Second Shift के और भी क्वेश्चन याद है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Third Shift वीडियो जब शाम को अपलोड होगी उसमें Second Shift के बचे हुए क्वेश्चनों को भी इंक्लूड कर लिया जाएगा, जिससे आने वाले शिफ्ट के दोस्तों को इसे काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, हेल्प मिलेगी। देखिए एग्ज़ाम काफ़ी लंबा चल रहे हैं तो डेली शिफ्टों में कंटिन्यूसली आपको भी पता होगा क्वेश्चन रिपीट होने लग रहे हैं और प्लस उनसे रिलेटेड क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में ज़्यादातर बन रहे हैं। प्लस जितना आप प्रीवियस ईयर कवर करके जाओगे उतना ही आपको बेनिफिट होने वाला है। ज़्यादातर जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो previous year SSC previous year gk आप पढ़ के जाइए। अभी लेटेस्ट में जितने भी एग्जाम हुए हैं एसएससी के, एमटीएस हो, स्टेनोग्राफर हो, सीपीओ हो, सीजीएल, सीएचएसएल के क्वेश्चन आप प्रीवियस ईयर के कवर करके जाइए। एक भी question Delhi police constable exam में gk का आप नहीं छोड़ोगे। धन्यवाद।